चलिए, तो अगर आपको Cyclic Photophosphorylation का प्रोसेस समझ में आ गया, तो कंसेप्चुअली अगर आपको समझ में आया है तो आप मेरे दो सवाल का जवाब दे दो। सवाल आपके सामने है, आंसर देख के जवाब देने में से कोई फायदा नहीं है, मैं आपसे लॉजिक पूछ लूँगा, इसलिए बेहतर होगा कि आप आंसर देख के जवाब ना दें, अपने मन से लॉजिक सोचें कि आंसर क्या हो सकता है। ठीक है, चलिए पहला सवाल देखिए, ये रहा पहला सवाल आपके सामने स्क्रीन पे। ड्यूरिंग Cyclic Photophosphorylation NADPH2 नहीं बना, उसका कारण क्या हो सकता है? दूसरा क्वेश्चन भी सेम है बट ऑप्शन चेंज किया गया है। ठीक है, ध्यान से देखिएगा। पहला है लेक ऑफ एनएडीपी रिडक्टेज, दूसरा ऑक्सीडाइजिंग नेचर ऑफ PS1, तीसरा रिड्यूसिंग नेचर ऑफ PS1 और चौथा नन। Cyclic Photophosphorylation चलता है, क्यों चलता है? Cyclic Photophosphorylation के द्वारा NADPH2 नहीं बना, क्यों नहीं बना, क्यों नहीं बना, कारण क्या है, सोच के बताइए
Reducing nature of PS one.
कारण।
क्योंकि रिड्यूस करने वाला दूसरे को मतलब खुद से इलेक्ट्रॉन लेकर दूसरे को ट्रांसफर करेगा तब एनएडीपी एनएडीपी को इलेक्ट्रॉन देगा फिर एनएडीपीएच टू में कन्वर्ट होगा।
यहाँ तो बोला गया कि NADPH2 नहीं बन रहा है Cyclic Photophosphorylation में, उसका क्या कारण ये पूछा गया।
वही तो।
हाँ, क्या फिर से बोलो,
तो PS one reducing nature का नहीं रहेगा इसलिए और क्या मतलब रिड्यूसिंग नेचर रहा है इसलिए।
दूसरा कोई बताओ।
सर
हम्म, बोलो,
फोटो सिस्टम रिड्यूस नेचर इसलिए क्योंकि उसका फोटो सिस्टम इसका रिड्यूसिंग नेचर होता है, एनएडीपी को वो हाइड्रोजन नहीं ना देगा।
क्या होगा उसका रिड्यूसिंग नेचर होगा तो
रिड्यूसिंग नेचर है तो एनएडीपी अगर रहेगा तो वो नहीं ना लेगा।
कौन नहीं लेगा, नाम के साथ बोलो, फिर से बोलो। हम्म,
फोटो सिस्टम वन का अगर रिड्यूसिंग नेचर है तो वहाँ पे एनएडीपी नहीं रहता है।
हम्म हम्म
Cyclic cyclic photophosphorylation NADP नहीं रहता है। रिड्यूसिंग नेचर है तो फोटो सिस्टम वन उसको इलेक्ट्रॉन देगा ना तो वो तो एनएडीपी नहीं रहेगा तो नहीं लेगा। अगर इलेक्ट्रॉन वो ले लिया तो फिर वापस उसके पास नहीं जाएगा ना तो नॉन साइक्लिक हो जाएगा।
हम्म अब सही बोलिए कि आंसर तो reducing nature of photo system one ही होगा। कुछ लोग बोलेंगे कि लैक ऑफ़ एनएडीपी रिडक्टेज, अरे भैया वो तो बात की बात है, साइक्लिक क्यों चला? Lack of NADP reductase answer नहीं होगा। यहाँ पे एक ऑप्शन चूज करना है, एक ऑप्शन चूज करना है तो कारण होगा reducing nature of photo system one. Electron निकली है फोटो सिस्टम वन से, इलेक्ट्रॉन तो फोटो सिस्टम वन से नॉन साइक्लिक में भी निकलती थी जी, मगर वहाँ फोटो सिस्टम वन से इलेक्ट्रॉन निकलने के बाद एनएडीपी था तो एनएडीपी ले लेता था एनएडीपी और एनएडीपीएच टू बन जाता था। यहाँ एनएडीपीएच टू नहीं बना है, यहाँ एनएडीपीएच टू क्यों नहीं बना है जी? यहाँ एनएडीपीएच टू जबकि साइट अभी स्टोमा में एनएडीपी होगा, स्टोमा से ही एनएडीपी ले रहा है ना नॉन साइक्लिक प्रोसेस वाला भी, लेकिन उसके बगल में स्टोमा लेवल ही चला रहा है अपना साइक्लिक, तो वो नहीं ले रहा है एनएडीपी, क्यों नहीं ले रहा? इसका कारण ये नहीं होगा कि एनएडीपी रिडक्टेज नहीं है इसलिए नहीं ले रहा, नहीं, ये बात की बात है। उससे बड़ी बात यह है कि photo system one reducing nature का है, वो इलेक्ट्रॉन देने की टेंडेंसी रखता है, और वो अगर इलेक्ट्रॉन देने की टेंडेंसी रखता है तो NADPH2 क्यों नहीं बना? उसका कारण ये है कि फोटो सिस्टम वन से, ऐसे उल्टा करके सोचो जैसे सबसे सोची कि अगर फोटो सिस्टम वन से निकला हुआ इलेक्ट्रॉन एनएडीपी को मिल जाता तो फिर क्या कभी उसको लौट के आता? यस और नो? क्या कभी उसको हम्म नेटवर्क प्रॉब्लम हो रहा है यहाँ पे, है ना? कोई नहीं, हम इशू इसका सॉल्व कर लेंगे। हाँ, तो मैं कह रहा था कि उल्टा करके सोचो कि answer reducing nature of photo system one ही क्यों होगा, क्योंकि ऐसा करके सोचो ना कि अगर फोटो सिस्टम वन से निकला हुआ इलेक्ट्रॉन एनएडीपी को मिल जाता और तब एनएडीपी टू बन भी जाता, तो क्या प्रोसेस साइक्लिक होता है या नॉन साइक्लिक होता? ऐसा सोच के देखो, बताओ री बाब, प्रोसेस साइक्लिक होता कि नॉन साइक्लिक होता?
Non cyclic.
नॉन साइक्लिक और तब NADPH2 बनता भी सही, तब NADPH2 बनता भी सही।
Non cyclic.
मगर प्रोसेस अगर साइक्लिक होना है, प्रोसेस अगर साइक्लिक होना है तो NADPH2 नहीं बनेगा। और फोटो सिस्टम वन रिड्यूसिंग है तभी तो साइक्लिक प्रोसेस चल रहा है भैया। मेन बात तो ये है कि photo system one reducing nature का है, तभी तो साइक्लिक प्रोसेस चल रहा है। सनलाइट के गिरने से इलेक्ट्रॉन निकल रहा है और उसको एफआरएस को मिल रहा है और आगे पूरा प्रोसेस चल रहा है साइक्लिक। और सुनो, reducing nature of photo system one क्यों होगा? फोटो सिस्टम वन को अगर साइक्लिक चला के लगातार उसको इलेक्ट्रॉन ना दिया जाए तो वो रिड्यूसिंग रहेगा कहाँ से जी? तो वो रिड्यूसिंग रहेगा कहाँ से? तो मुद्दे की बात तो ये है कि फोटो सिस्टम वन को अगर रिड्यूसिंग रहना है तो वो रिड्यूसिंग है, अगर रहना है तो उसका इलेक्ट्रॉन उसको लगातार मिले जी। ऐसा नॉन साइक्लिक में नहीं होता है, उसका इलेक्ट्रॉन उसको नहीं मिलता है, फोटो सिस्टम टू से मिल जाता है वन को। अगर साइक्लिक है तो उसका इलेक्ट्रॉन उसको मिले तो वो रिड्यूसिंग रह पाएगा, और चूंकि साइक्लिक है तो उसका इलेक्ट्रॉन उसको मिल रहा है और वो रिड्यूसिंग नेचर लगातार मेंटेन रख पा रहा है, तो साइक्लिक है तो एनएडीपी का सीन ही नहीं है। तो answer reducing nature of photo system one होगा। दूसरा, दूसरा क्वेश्चन सेम क्वेश्चन है, ऑप्शन मैंने चेंज किया है। अब बताओ आंसर, ऑप्शन मैंने चेंज कर दिया है। पहला है लैक ऑफ एनएडीपी रिडक्टेज, दूसरा है oxidising nature of photo system one, तीसरा है reducing nature of photo system one, और चौथा है बोथ वन एंड थ्री। अब बताओ आंसर। अब आंसर होगा one and three both.
Both one and three.
हाँ, अब आंसर, क्योंकि एनएडीपी रिडक्टेज का ना होना भी एक कारण है, मगर उससे बड़ा कारण तो फोटो सिस्टम वन का रिड्यूसिंग नेचर होना है, और फोटो सिस्टम वन तो कभी ऑक्सीडाइजिंग होता ही नहीं है, उसकी चिंता ना करो, ठीक है। तो this is all about cyclic photophosphorylation. अपने पास समय दस मिनट का, मैं दस मिनट में आपको बैक्टीरियल फोटोसिंथेसिस पढ़ा के खत्म कर देता हूँ, ठीक है। छोटा सा टॉपिक है, मैं आपको एक डायग्राम के जरिए सारी बातें समझा दूंगा बैक्टीरियल फोटोसिंथेसिस, और इसका क्वेश्चन आ जाता है। तो मैं आपके सामने एक बैक्टीरिया का सेल बना रहा हूँ, ये सेल वॉल है, ठीक है, ये सेल मेम्ब्रेन है, ठीक है। और आपको मैंने कहा था कि सेल मेम्ब्रेन अंदर की तरफ ऐसे ऐसे इनफोल्डिंग शो करती है, इसको बोलते हैं मीजोसोम। अगर याद आ रहा हो किसी को तो याद आ रहा है, इसको बोलते हैं मीजोसोम, ठीक है। जो ट्यूब के फॉर्म में भी हो सकती है, वेसिकल्स के फॉर्म में भी हो सकती है, है ना, लेमिली के फॉर्म में भी हो सकती है। और ये है पूरा क्या, साइटोप्लाज्म, ठीक है, प्रोकैरियोटिक सेल है जी। ये क्या है, सेल वॉल है सबसे बाहर, ये क्या है, सेल वॉल।
और ये क्या है? सेल मेम्ब्रेन, और ये क्या है? साइटोप्लाज्म। अब यहाँ चूँकि ये बैक्टीरिया है, प्रोकैरियोटिक सेल है, तो यहाँ पे किसी प्रकार का क्लोरोप्लास्ट तो होगा नहीं जी। और अगर क्लोरोप्लास्ट नहीं है तो स्ट्रोमा नाम का भी कोई चीज नहीं है, ल्यूमेन नाम का कोई चीज नहीं है। लेकिन भैया बैक्टीरिया है तो ऐसा थोड़ी है कि इसके पास फोटोसिंथेटिक पिगमेंट ही नहीं है, पिगमेंट तो है, ये बात पहले भी चर्चा हो चुकी है। सृष्टि के मन में डाउट आ रहा था बैक्टीरिया फोटोसिंथेसिस करता है, यस करता है, बिल्कुल करता है। तो मैं आपको बता दूँ कि बैक्टीरिया के अंदर तो फोटोसिंथेटिक पिगमेंट होते हैं, बैक्टीरियो क्लोरोफिल, बैक्टीरियो वैरिडीन वगैरह नाम है उसका। वो क्या होते हैं, इस तरीके से साइटोप्लाज्म में, जैसे ये साइटोप्लाज्म है उसमें जगह जगह पर इकट्ठे हुए रहते हैं इस तरीके से। और this group of photosynthetic pigment known as chromatophore, क्या कहते हैं इसको? क्रोमेटोफोर, क्रोमेटो, क्रोमेटोफोर। और इस क्रोमेटोफोर के अंदर है फोटोसिंथेटिक पिगमेंट। और ये फोटोसिंथेटिक पिगमेंट क्या क्या हो सकता है? ये हो सकता है बैक्टीरियो क्लोरोफिल, ये हो सकता है बैक्टीरियो वायरिडीन, ये सब क्या है? Bacterial photosynthetic pigment. अब मैं आपको एक बात बता दूँ, ये जो बैक्टीरियल फोटोसिंथेटिक पिगमेंट है ये भी सोलर लाइट को अब्जॉर्ब करते हैं, बट ये विजिबल रे को भी एब्जॉर्ब नहीं करते, ये एब्जॉर्ब करते हैं इंफ्रारेड को। किसको? इंफ्रारेड। और मैं आपको इसका रेंज बता देता हूँ, 870 नैनोमीटर से लेकर 890 नैनोमीटर तक का ये एब्जॉर्प्शन कर लेते हैं। और इसीलिए जो ये बैक्टीरियल फोटोसिंथेटिक पिगमेंट का जो ग्रुप है क्रोमेटोफोर, इसमें जो प्रेजेंट होता है फोटो सिस्टम, उसको भी फोटो सिस्टम वन ही कहते हैं, मगर उसको पी सेवन हंड्रेड से डिनोट नहीं करते, पी सिक्स एट्टी से डिनोट नहीं करते, उसको बी, बी एट नाइनटी से डिनोट करते हैं। बी का मतलब bacteria, bacterio, bacterio chlorophyll system. B eight ninety, eight ninety बता रहा है पीक, पीक एक नाइनटी, और ये रेंज इंफ्रारेड, इंफ्रारेड का है। अब बताओ कि इस पे कौन सा लाइट गिरने से फोटोसिंथेसिस होगा? तो इंफ्रारेड गिरने से फोटोसिंथेसिस होगा। क्यों होगा? क्योंकि इनका पिगमेंट अलग है। कैसा अलग? तो हायर प्लांट में क्लोरोफिल है, यहाँ बैक्टीरियो क्लोरोफिल है। हायर प्लांट में कैरोटीनॉइड है, तो यहाँ बैक्टीरियो वायरिडीन है। इनका पिगमेंट सिस्टम ही अलग है, तो एब्जॉर्प्शन एबिलिटी अलग है। मैंने कहा था हर पिगमेंट का अपना अपना एब्जॉर्प्शन एबिलिटी होता है। तो ये तो हुआ क्या, पी फोटोसिस्टम वन ही, मगर उसको बोलेंगे बी एट नाइनटी। अब क्या है कि लाइट एब्जॉर्ब होगा इस बैक्टीरियल फोटोसिस्टम वन के द्वारा, और लाइट रिएक्शन चलेगा यहीं पे। और मैं आपको एक बात और बता दूँ, लाइट रिएक्शन चलेगा कहाँ? क्रोमेटोफोर के अंदर, या बोल दो क्रोमेटोफोर पे। और यहाँ पर वाटर का स्प्लिटिंग नहीं होता।
Water as electron proton donor नहीं होता है। प्रोसेस उसी तरीके से होगा, बस थोड़ी जो डिफरेंसेस है वो मैं हाईलाइट कर रहा हूँ यहाँ पे। वाटर का ब्रेकिंग नहीं होगा तो ब्रेकिंग किसका होगा जी? ब्रेकिंग होगा यहाँ पे H2S का। और अगर H2S का ब्रेकिंग होगा तो O2 release नहीं होगा। रिलीज़ क्या होगा? या तो सल्फ़र रिलीज़ हो जाएगा, या तो सल्फेट का कोई कंपाउंड बनकर रिलीज़ हो जाएगा। O2 release नहीं होगा बैक्टीरिया में। तो आप ओवरऑल रिएक्शन क्या लिखोगे? वहाँ लिखते थे six C O two plus twelve water मिलके एक molecule of glucose plus six molecule of O two and six molecule of water. अब आप यहाँ क्या लिखोगे? Six molecule of H C O two and twelve molecule of H two S मिलके एक molecule of glucose and twelve six molecule of H two S and twelve sulphur या फिर कोई सल्फेट का कंपाउंड। रिएक्शन आपके नोट्स में लिखा हुआ है, मतलब रिएक्शन को बस थोड़ा सा मॉडिफाई करना है। तो ये तो बात हो गई क्या कि H2S use करे, करेगा एज इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन डोनर, ठीक है। देन और बातें क्या है कि अब ये लाइट रिएक्शन तो बन गया जी, यहाँ पे electron proton donor H2S है और इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन एक्सेप्टर कौन है? वहाँ तो NADP होता था लाइट रिएक्शन में नॉन साइक्लिक में, यहाँ कौन है? तो यहाँ NADP नहीं है, यहाँ है NAD। कौन है? NAD ना, NAD, NADP नहीं, NAD। और NAD से बन जाएगा NADH2, क्या बनेगा? NADH2। और ये NADH2 बन के कहाँ आ जाएगा? साइटोप्लाज्म में। और लाइट रिएक्शन के दौरान प्रोटॉन के ग्रेडियंट भी वगैरह से के वजह से एटीपी का सिंथेसिस भी होगा जी। मैं मतलब कोर कोर बात बता रहा हूँ, प्रो, प्रो, प्रोसेस नहीं पढ़ा रहा हूँ। एटीपी का सिंथेसिस भी होगा, मतलब एटीपी NADH2 cytoplasm में आया और साइटोप्लाज्म में चलेगा डार्क रिएक्शन, और डार्क रिएक्शन के दौरान ऑर्गेनिक कंपाउंड का सिंथेसिस होगा साइटोप्लाज्म में। तो क्या क्या डिफरेंसेस है मैं एक बार पूरी बात फिर से बता देता हूँ कंपैरेटिव वर्ड में। वहाँ पर लाइट रिएक्शन चलता था ल्यूमेन में, यहाँ लाइट रिएक्शन चल रहा है क्रोमेटोफोर में। वहाँ डार्क रिएक्शन चलता था स्ट्रोमा में, यहाँ डार्क रिएक्शन चल रहा है साइटोप्लाज्म में। वहाँ बैक्टीरियल फोटोसिंथेटिक पिगमेंट होता था, फोटोसिस्टम कहलाता था, यहाँ भी फोटोसिस्टम वन कहला रहा है, लेकिन वहाँ होता था P seven hundred, P six eighty, चार सौ से सात सौ के बीच का लाइट एब्जॉर्प्शन होता था दोनों का अलग अलग। यहाँ जो पी फोटोसिस्टम वन है वो एब्जॉर्प्शन करता है बी एट नाइनटी का पीक रेंज है आठ सौ सत्तर से आठ सौ नब्बे, इंफ्रारेड का ये रेंज है। पिगमेंट का नाम है बैक्टीरियोक्लोरोफिल, बैक्टीरियोवायरिडीन। और यहाँ पर जो लाइट रिएक्शन के दौरान इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन डोनर है वो वाटर नहीं एच टू एस है, इसलिए ओटो रिलीज नहीं होता है यहाँ पे। सल्फर रिलीज होता है या तो सल्फेट वाला कंपाउंड रिलीज होता है।
ठीक है? This is all about the difference between bacterial photosynthesis and higher plant photosynthesis. अब इन सारी बात को अगर मैं आपके नोट में से अंडरलाइन करके बता देता हूँ, सिंपल है। हाँ, रही बात बैक्टीरियल फोटोसिंथेसिस करने वाले बैक्टीरिया का नाम याद रखना, वो तो आप याद रख लोगे, ठीक है। ये देखो वही सारी बातें यहाँ पे लिखी हुई, आप पढ़ लेना इसको एक बार, ठीक है। ये देखो रिएक्शन लिखा हुआ है जो मैंने अभी बोला था थोड़ी देर पहले। यहाँ पे या तो सल्फर होगा बारह को, तो सल्फर बारह को रिलीज हो जाएगा, या नहीं तो कोई सल्फेट का कंपाउंड रिलीज होगा, वो बैलेंस्ड वे में रिलीज होगा, मॉलिक्यूल का जो एटम है वो सब बैलेंस्ड होगा, ठीक है। पिगमेंट का नाम बैक्टीरियोक्लोरोफिल या बैक्टीरियोवायरिडिन, केवल फोटो सिस्टम वन होता है, रिएक्शन सेंटर को बी एट नाइनटी कहते हैं। हम्म, अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक ठीक ठीक, हाँ ठीक है। तो हाँ ठीक है, तो ये हो गया तुम्हारा क्रोमेटोफोर पे चलेगा क्या, लाइट रिएक्शन, और डार्क रिएक्शन कहाँ चलेगा, साइटोप्लाज्म में, ठीक है। और एसिमेट्रिक पावर वही एटीपी बनेगा, एनएडीएच2 बनेगा। और साइक्लिक नॉन साइक्लिक, <clears throat> देखो यहाँ पे साइक्लिक नॉन साइक्लिक दोनों ही फॉस्फोराइलेशन होता है, मगर ये हायर प्लांट के जैसा सिमिलर प्रोसेस नहीं चलता है। जो डिफरेंसेस आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं वो मैं आपको यहाँ पे हाईलाइट करके बता रहा हूँ, बाकी प्रोसेस में सिमिलरिटी तो है, ठीक है। अब रही बात एग्जाम्पल की, तो एग्जाम्पल तो आपको याद करने होंगे जी। एग्जाम्पल कौन कौन सा है तो एक बार देख लो। <clears throat> क्लोरोबियम क्रोमेसियम और रोहोडो एस्पारिलम और रोहोडो सुडोमोनास, ये चार बैक्टीरिया के नाम है जो आपको फोटोसिंथेसिस करने वाले इंफ्रारेड वाले लाइट को ऑब्जर्व करके फोटोसिंथेसिस करते हैं। अब इसमें ये जो क्लोरोबियम है ये ग्रीन सल्फर बैक्टीरिया है, सल्फर रिलीज करता है। क्रोमेसियम जो है ये पर्पल सल्फर बैक्टीरिया है। रोहोडो एस्पारिलम और रोहोडो सुडोमोनास ये पर्पल नॉन सल्फर बैक्टीरिया है। ये इसको पर्पल ग्रीन ये सब क्यों बोले, ये उनके अलग अलग फोटोसिंथेटिक पिगमेंट के कॉम्बिनेशन की वजह से उनका कलर है, इस वजह से। उसके बाद मैं आपको ये बता दूं, ये तीनों ही, ये तीनों जो यूज करते हैं इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन डोनर वो होता है एच टू एस। मगर रोहोडो एस्पारिलम और रोहोडो सुडोमोनास ये ऑर्गेनिक एसिड को भी यूज करते हैं as a electron proton donor. ये बात मैं आपको बैक्टीरिया में भी बताऊंगा। एच टू एस को भी यूज कर सकते हैं और ऑर्गेनिक एसिड को भी यूज कर सकते हैं। This is all about bacterial photosynthesis. मगर बात जब भी बैक्टीरियल फोटोसिंथेसिस की होती है तो एक बैक्टीरिया का नाम आता है जिसका नाम है साइनोबैक्टीरिया। और मैं आपको फिर से बोल देता हूँ, cyanobacteria is another name of blue green algae.
और आपको मैं बता दूं, ब्लू ग्रीन एल्गी से ही ऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस स्टार्ट हुआ, और दुनिया में फोटोसिंथेसिस का जो एक रिवोल्यूशन हुआ स्टार्ट, वो ब्लू ग्रीन एल्गी से ही हुआ। पहली बार क्लोरोफिल ए जो फोटोसिस्टम 2 में प्रेजेंट हुआ वो इसी में हुआ था। यह कहानी मैं कल भी सुनाऊंगा आपको। और इसका जो प्रोसेस है फोटोसिंथेसिस का वो हायर प्लांट के सिमिलर है, हायर प्लांट के ही जैसा चलता है। और इसके द्वारा O2 release होता है। दुनिया में पहला वो फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनिज्म है जिन्होंने ऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस किया था, वो साइनोबैक्टीरिया ही है। बैक्टीरिया है मगर उसका फोटोसिंथेसिस मैकेनिज्म अलग है। This is all about bacterial photosynthesis. अब आपके जो भी डाउट हो, क्वेरी हो तो आप ले सकते हैं। चलो बोलो अगर कोई दिक्कत हो तो। हम्म, दिवा,
No, sir.
Srishti,
No sir.
Vivek,
No sir.
चलिए अब आप क्या करेंगे, एनसीईआरटी में, अभी मेरे पास एनसीईआरटी तो है नहीं, रुक जाओ, यहाँ पे है एनसीईआरटी अपने पास, मैं एक बार खोल के बता देता हूँ। हम्म, देखो दिख रहा है एनसीईआरटी। आज जो है यहां से लेकर, जहां से बोल रहे हैं यहां से लेकर, देख लो कहां से, हेडिंग नंबर 13.5, वहां से लेकर यहां तक कंप्लीट पढ़ना है। कहां तक? यहां तक, क्योंकि आप उधर कीमोसिंथेटिक प्रोसेस भी आप पढ़ चुके हैं, तो आपको यहां तक पढ़ लेना आज पूरा, ठीक है। देन कोई भी डाउट होगा तो हम नेक्स्ट क्लास में ले लेंगे, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, बाय बाय, गुड।